So welcome to college option और आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग उन इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जाम के बारे में, कॉलेज के बारे में जिनके एप्लीकेशन फॉर्म अभी तक है या आने वाले हैं, तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हो। और इन सब कॉलेज की एक स्पेशलिटी, इन सबका एवरेज पैकेज ना आपको छः लाख या उससे ऊपर का मिलेगा। तो लास्ट वीडियो भी मैंने एक, एक डेढ़ महीने पहले बनाई थी, इस बार फिर से बना रहा हूँ ताकि ये इंपॉर्टेंट होता है, मिस ना हो जाए इसलिए। और दो तीन इसमें ऐड किए मैंने एक्स्ट्रा, तो कॉलेजेस इन सब के फिल कर देना फॉर्म। और इसमें सिलेक्शन ना इन सब कॉलेज में आधों के सिलेक्शन काफ़ी ईजी होते हैं, ठीक है। तो मैं डिटेल में इस वीडियो में तीन चीज़ें बताऊंगा, कि Important Dates, एप्लीकेशन फॉर्म क्या होगा, Placement डिटेल में बात करेंगे। शायद वीडियो हमारे बारह से पंद्रह मिनट की हो सकती है, तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को लाइक कर देना अगर आपको ऐसी वीडियो चाहिए या कंपैरिजन वीडियो चाहिए होगी कोई भी टॉपिक का, कमेंट करके बता देना, क्योंकि काफ़ी सारे वीडियो आने वाले हैं। अभी कुछ टाइम से हम लोग तो वैसे वो मतलब टाइम पे आ नहीं रही थी वीडियो, मगर अब टाइम पे आएगी वीडियो, आने वाले एक दो दिन के बाद से शेड्यूल हो जाएगी ढंग से, तो वीडियो को ढंग से लाइन से आने वाले, तो तैयार रहना उसके लिए। तो कमेंट कर देना कि कौन कौन सी वीडियो चाहिए, तो उससे आपसे रिव्यू भी आ जाएंगे हर कॉलेज के। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला यार जो एग्जाम के बारे में बताऊंगा सबको पता होता है, मैं फिर भी बता रहा हूँ, JEE Main का फॉर्म अभी आपको सेकंड फेज़ का स्टार्ट होगा, इसका फर्स्ट वीक के अंदर रजिस्ट्रेशन वापस स्टार्ट होगी, तो फिर आप उसको अप्लाई करते रहना। टाइम कम मिलेगा, पहले इतना टाइम नहीं मिलेगा, एक वीक का ही टाइम मिलेगा, तो याद से फिल कर देना, क्योंकि सेकंड सेशन का जो एग्जाम है हमारा वो ट्वेंटी वन से थर्टी जुलाई के बीच में है, और पहला आपको बीस से ट्वेंटी नाइन जून का। इसके बेसिस पे काफ़ी काफ़ी कॉलेजेस मिलते हैं ऑलमोस्ट इंडिया में ना। गवर्नमेंट कॉलेज अगर आप देख रहे हो तो seventy to eighty percent, eighty percent colleges में ना ऑल ओवर इंडिया जाओगे तो इसी से मिलेगा JEE Main से, तो इसको देख लेना। काफ़ी प्राइवेट कॉलेज भी, अच्छे प्राइवेट कॉलेज भी forty to fifty percent JEE Main से लेते हैं या स्कॉलरशिप देते हैं, तो JEE Main ढंग से दे देना। इसकी फॉर्म की फ़ी या सिक्स फिफ्टी के आसपास है मेल स्टूडेंट की एक सेशन का, दोनों का दोगे तो तेरह सौ रुपये का पड़ेगा। फीमेल की थ्री ट्वेंटी फाइव की है और दोनों सेशन का सिक्स फिफ्टी होगा। सेकंड एग्जाम जो मैं बोलूँगा वो BITSAT का है। BITSAT का यार डेट क्या होगा आपका, टेन जून को होगा इसका रजिस्ट्रेशन का, फर्स्ट सेशन का, दो सेशन में हो रहा है इस बार BITSAT. तो पहला आपका लास्ट डेट है टेन जून तक अप्लाई करने का। फिर उसका एग्जाम जो होगा आपको सेकंड जुलाई से लेकर नाइन जुलाई के बीच में होगा। फिर रजिस्ट्रेशन सेकंड आपके सेशन की स्टार्ट होगी, उसके अंदर आपको फोर जुलाई से लेकर ट्वेंटी जुलाई तक फिर से रजिस्ट्रेशन करने का मिलेगा सेकंड सेशन का। और उसके अंदर सेकंड सेशन का एग्जाम थर्ड अगस्त से लेकर सेवन अगस्त के बीच में होगा। एप्लीकेशन फॉर्म की बात करें, अगर आप एक सेशन का फॉर्म डालोगे तो मेल स्टूडेंट का थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड है और दोनों सेशन का फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड है। फीमेल की बात करें तो यार एक स्टूडेंट एक सेशन का टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड है और दोनों का फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड है। तो तीसरा यार हमारा Indian Navy और आर्मी का, ये JEE Main के बेसिस पे होता है। ऐसे नहीं कि आपको JEE Main के अंदर आपको चालीस हज़ार तीस हज़ार ऐसे रैंक चाहिए होते, नहीं। टी एस की बात करें, टी एस के अंदर आपका लास्ट ईयर जो सिलेक्शन के लिए क्राइटेरिया डाला था फाइव टू सिक्स लाख तक का भी डाला था बच्चों का जिनकी रैंक आ रही थी, तो पाँच से छः लाख रैंक वाले भी जा रहे थे, क्योंकि इसके बाद अलग से हमारा एक एग्जाम होता है। तो इससे ये क्या होता है ना, आप सीधा आर्मी ऑफिसर या नेवी ऑफिसर बनते हो। तो इसका फॉर्म आपका अगस्त से अक्टूबर के बीच में किसी भी महीने में आ सकता है। और यार फॉर्म सिर्फ तीन चार वीक के लिए होता है, तो ध्यान से देखते रहना, मैं वीडियो बनाऊंगा मगर आप भी देखते रहना। और JEE Main twenty two के बेसिस पे होगा, तो एक हमारा अगस्त से अक्टूबर के बीच में होगा, एक जनवरी से फरवरी, दोनों दे देना एग्जाम, जिसमें भी होगा आपका आराम से इसमें हो सकता है। फिर JEE Mains के बेसिस पे आपका Indian Navy में भी होता है, जिसमें जनवरी से फरवरी के बीच में जो अगले साल निकलेगा, इस साल के मार्क्स के बेसिस पे जनवरी या फरवरी में आपका फिर इसमें कटअप वगैरह आती है। तो आर्मी वाले का तो वो जीरो रुपये का फॉर्म है, फ्री का फॉर्म है, तो आप आराम से अप्लाई कर सकते हो। और V I T triple E है नेक्स्ट कॉलेज हमारा, वेलोर के बारे में आपको पता होगा, वी I T Vellore के बारे में। इसके यार एप्लीकेशन फॉर्म की फी one thousand two hundred fifty के आसपास है। इसकी रजिस्ट्रेशन अभी तक थर्टी मई तक है, तो ख़त्म होने वाले है, दस दिन बचे मुश्किल से, तो जल्दी से अप्लाई कर दो, नौ दिन बचे तरीके से, तो, तो जल्दी से इसके अंदर अप्लाई कर देना। एग्जाम हमारा तीस जून से लेकर छः जुलाई के बीच में इसकी आपकी प्रिपरेशन वाली वीडियो आने वाली है। एवरेज पैकेज इस साल का अभी तक एट लाख के आसपास का गया है कॉलेज का। और यार टॉप थर्टी परसेंट अगर स्टूडेंट को आप कैलकुलेट करोगे ना, तीस परसेंट स्टूडेंट को पूरे कॉलेज में तो उनकी दस लाख से ऊपर की पैकेज लगी है। अब बात करते हैं नेक्स्ट की। नेक्स्ट हमारा है एम यू जी टी, मतलब Manipal का है, ठीक है। Manipal की बात करें एम यू ओ ई टी की, तो रजिस्ट्रेशन आपका नौ, इसकी रजिस्ट्रेशन अभी भी चल रही है। एग्जाम की डेट बता देता हूँ मैं, नाइन टेंथ इलेवन जून को पहला फेज, सेकंड फेज़ है, और तीसरा फेज़ जो है वो आपका टेंथ एंड इलेवन जून को है, ठीक है। एकदम साथ में डेट डाली है इन्होंने। तो इन दोनों फेज़ में इससे क्या होगा ना कि आप देखोगे नौ दस ग्यारह को सेकंड फेज़ है, फिर थर्ड फेज़ टेंथ और इलेवेंथ को है। आप चाहे तो दो, दो बार एग्जाम दे सकते हो, दस को दे सकते हो, ग्यारह को दे सकते हो, और वन बेस्ट काउंट होगा, वरना एक दे सकते हो। इसका एवरेज पैकेज आपको एट पॉइंट सेवन लाख का मिलेगा, ठीक है। एट पॉइंट सेवन लाख का एवरेज पैकेज मिलेगा। अगर बात करें कॉलेज के अंदर तो चौदह सौ ऑफर्स मिले थे टोटल, ठीक है, फोर्टीन हंड्रेड। उसमें से टॉप टू फिफ्टी ऑफर्स की बात करें तो एवरेज ट्वेंटी पॉइंट फाइव लाख का था स्टार्टिंग के। हमारे मैं बात कर रहा हूँ टू फिफ्टी के, देख रहे हो काफ़ी मतलब अच्छा रेशियो निकल रहा है हमारे, सत्रह अठारह परसेंट के आसपास का निकल रहा है, जिसमें बीस पॉइंट पाँच का एवरेज पैकेज मिल रहा है। और टॉप हंड्रेड परसेंट की, टॉप हंड्रेड स्टूडेंट की बात करें तो ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव का एवरेज पैकेज था। Manipal काफ़ी अच्छा कॉलेज है, इसके एलुमनाई काफ़ी अच्छी है, आपको नोकिया के सीईओ वगैरह यहीं से मिलेंगे, सत्य नडेला माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ यहीं से निकले थे। तो दो हज़ार रुपये का इसका एप्लीकेशन फॉर्म है Manipal का, तो इसका भर सकते हो, इसका एक या दो आप अटैम्प्ट अपने हिसाब से भर सकते हो। फिर नेक्स्ट एग्जाम की बात करें वो S N U S I T है, जो हमारे शिव नादर के बेसिस पे होता है। इसकी JEE Main के थ्रू आप अप्लाई कर सकते हो, बाकी S N U S I T का अलग से एग्जाम होता है, तो दोनों के बेसिस में अप्लाई कर सकते हो। सोलह मई से लेके पंद्रह जुलाई तक इसकी आपको रजिस्ट्रेशन करने का मौका मिलेगा, ठीक है। पंद्रह जुलाई तक आपका टाइम है। इसका exam S N U S I T का जो देगा ना वो पंद्रह जुलाई तक, मतलब बीस जुलाई तक कभी भी आप एग्जाम दे सकते हो, ठीक है। इसमें कोई आई नहीं, एक डेट नहीं होती, जब मन करे आप इसका एग्जाम दे सकते हो। तो आपको डेट फिक्स करनी होगी। रिजल्ट आपका जुलाई के अंदर ही एंड में आ जाएगा और एडमिशन हमारा अगस्त से स्टार्ट हो जाएगा। फॉर्म आपको नाइनटीन हंड्रेड का मिलेगा। अगर कॉलेज की एवरेज Placement का करें तो सेवन पॉइंट एट लाख का एवरेज Placement है। हाईएस्ट पैकेज कम गया है वो ट्वेंटी फोर लाख के आसपास है। और टॉप ट्वेंटी फाइव परसेंट स्टूडेंट की बात करो तो थर्टीन पॉइंट थ्री एट लाख का एवरेज पैकेज गया है टॉप ट्वेंटी फाइव परसेंट स्टूडेंट का। फिर नेक्स्ट की बात करते हैं, हमारा बेंगलोर के अंदर कॉलेज है COMEDK में, क्योंकि अब उसकी फॉर्म तो ख़त्म हो गई, अब COMEDK का तो बच्चे भर नहीं सकते, मगर उसका अगर अल्टरनेटिव देख रहे हो तो एक पी एस यूनिवर्सिटी है, PESSAT का एग्ज़ाम दे सकते हो आप। इसकी रजिस्ट्रेशन छः जून तक चलेगा और इसका स्लॉट बुकिंग फोर्टीन जून को होगा, जो भी एग्ज़ाम का होगा एग्ज़ाम बीस जून से लेकर दस जुलाई के बीच में होगा। अपने हिसाब से कभी भी आप एग्ज़ाम दे सकते हो।
फोर्टीन जुलाई को आपका इसका रिजल्ट आएगा और एप्लीकेशन फॉर्म एक हज़ार पचास की है। हाईएस्ट पैकेज फोर्टी लाख का गया है, मगर ऑफ कैंपस की बात करोगे तो वन पॉइंट फाइव करोड़ का गया है हाईएस्ट पैकेज पी एस यूनिवर्सिटी का। एवरेज पैकेज की बात करें तो सात से आठ लाख के आसपास का इसका एवरेज पैकेज रहता है। कॉलेज का काफ़ी अच्छा कॉलेज है और बेंगलोर के अंदर भी है, रिंग रोड, इलेक्ट्रॉनिक सिटी, कहीं भी, भी जा सकते हो आप। काफ़ी अच्छा कॉलेज में अप्लाई कर देना, Placement आपके आराम से हो जाएगी कॉलेज के अंदर। इसके बारे में बहुत कम बच्चों को पता था, बहुत ही कम, तो बहुत कम जगह आपने इसका नाम सुना होगा। फिर यार के I T triple E का भी तो हमारा एग्ज़ाम हुआ, देखते हम नया एग्ज़ाम लेते ही नहीं रहते, तो अभी इसके ऊपर मैं कुछ बोलना नहीं चाहूँगा, मगर अगर निकल सकता है फॉर्म तो फिर के I T का फिल कर देना, फ्री का फॉर्म होता है, अभी तक निकला नहीं है, ठीक है। पहले हो चुके एग्ज़ाम तो वापस मे भी नया डेट दे वो ना भी दे, तो देखते हैं। फिर नेक्स्ट है हमारा S R M J E. S R M J E भी काफ़ी अच्छा यूनिवर्सिटी है, SRM यूनिवर्सिटी जो आपको मेन कैंपस आपको के टी आर में मिलेगा, चेन्नई में तीन कैंपस है मेन। और बाकी बात करें तो तीन आपका एन सी आर में भी आपको मिलेगा, सोनीपत वगैरह में भी मिलेगा कॉलेज, ठीक है। तो उसके बाद रजिस्ट्रेशन की बात करें तो फेज़ थ्री की रजिस्ट्रेशन ट्वेंटी जून तक का है, एग्जाम ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सिक्स जून को होगा। SRM यूनिवर्सिटी का एप्लीकेशन फॉर्म आपको अगर आपने ये पहला टाइम दे रहे हो तो ट्वेल्व हंड्रेड का है, अगर दूसरा टाइम देने आ रहा हो तो सिक्स हंड्रेड एक्स्ट्रा लगेगा। और इसका एवरेज पैकेज छः से सात लाख के आसपास का ही रहता है। कॉलेज आपका अच्छा है, ठीक है। ए ट्रिपल ई की बात करें अमृता की, अमृता का भी यार देखो तो अमृता में क्या होता है ना कि सेवेंटी परसेंट सीट अमृता के बेसिस पे होता है, बाकी JEE Main के बेसिस पे, JEE Main में Cutoff काफ़ी हाई चले जाते हैं, तो अमृता के बेसिस पे आप जा सकते हो ए ट्रिपल ई एग्जाम के बेसिस पे। रजिस्ट्रेशन आपका जून तक चलेगा, कोई डेट नहीं दे रखी, तो जितना जल्दी हो सके फिल सक, कर सकते हो। दो फेज़ में होगा, एक सत्रह से नाइनटीन जून के बीच में होगा, सेवनटीन टू नाइनटीन जून, एक सेकंड फेज़ होगा जुलाई थर्टी फर्स्ट से लेकर सेकंड अगस्त तक का। एवरेज पैकेज छः लाख के आसपास का ही रहता है, मगर इसकी हाईएस्ट पैकेज जो बोल रहे हैं fifty three fifty four lakh के आसपास का बोला है, तो इसका हाईएस्ट पैकेज तो अच्छा है। एवरेज छः के आसपास ही रहता है, मगर अच्छा कॉलेज है अमृता, ठीक है। साउथ में काफ़ी अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा इसका। हज़ार रुपये का फॉर्म है फेज़ वन का, अगर दो फेज़ देना चाहोगे तो आपको सिक्स हंड्रेड एक्स्ट्रा लगेगा। फिर नेक्स्ट कॉलेज की बात करते हैं Bennett University. यार इस कॉलेज मतलब नया कॉलेज बना हुआ है, पाँच छः साल के अंदर इतनी काफ़ी अच्छी स्पीड से Placement लेके जा रहा है। इसकी एवरेज पैकेज की बात करें तो नाइन लाख का इसका एवरेज पैकेज है और हाईएस्ट पैकेज फोर्टी फोर लाख का है। और इसके अंदर यार काफ़ी ईजिली आपका एग्जाम, क्योंकि Bennett University नया है, लोगों को पता नहीं है, इसकी फ़ीस तो इसी महंगी है, तो इसके अंदर आराम से एडमिशन हो जाता है, इसमें स्कॉलरशिप भी मिल जाती है, तो इसके ऊपर अलग से वीडियो भी आ जाएगी, तो इसके अंदर कर सकते हो। तो रजिस्ट्रेशन आपका थर्टी जून तक का होगा इसका। अभी रजिस्ट्रेशन का इसका एग्जाम वगैरह का कोई अभी डिटेल नहीं पता चला, मगर आप जितना जल्दी हो सके फिल कर सकते हो, क्योंकि फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिस पे इसकी सीट मिलेगी आपको। और इसके अंदर Placement वगैरह नाइन लाख का एवरेज पैकेज है, तो ठीक है। ये बात करें तो उसका नाम है U P S E A T. इसकी बात करें तो रजिस्ट्रेशन आपका तीस जून के आसपास होगा, एग्जाम हमारा तीन से पाँच जुलाई के बीच में होगा इसका। और यार इसके अंदर आपको ना जैसे आप JEE Main के बेसिस पे ट्वेल्थ के बेसिस पे भी ले सकते हो, मगर इसमें एट्टी परसेंट सीट आपकी इस एग्जाम के थ्रू होती है और काफ़ी ज़्यादा स्कॉलरशिप मिलती है इसके अंदर, तो और आपको मतलब आपकी फ़ीस कम हो जाएगी, क्योंकि यूएस की ना फ़ीस काफ़ी महंगी है, तो यहाँ पे आपको एक फ़ीस कम मिल सकती है यहाँ पे। और आपको सी एस सी का चाहिए तो ये एग्ज़ाम ज़रूर देना, तो सी एस सी आराम से मिल जाएगी, उसके लिए एग्ज़ाम दे देना। तो इसके लिए क्या है थर्टीन हंड्रेड फिफ्टी का फॉर्म है ये। बैकअप के लिए कॉलेज अच्छा है क्योंकि इसकी फ़ीस महंगी है, मगर Placement इसका आपको five point one two lakh का है, जो एवरेज Placement मतलब ठीक है, काफ़ी प्राइवेट कॉलेज कंपेयर करो तो।
और ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट क्लेम करता है सी एस सी के अंदर कि हंड्रेड परसेंट के आसपास Placement होती है सी एस रिलेटेड ब्रांच जितनी भी उसके अंदर। तो ये ठीक है उस हिसाब से। बैकअप के लिए कॉलेज आप देख सकते हो उसको, बस फीस महंगी होगी। और बाकी ब्रांच की सी एस सी के अलावा बात करी जाए तो फोर पॉइंट फाइव लाख का इसका एवरेज पैकेज होगा। तो अगर आपको स्कॉलरशिप वगैरह के बेसिस पे देखना है तो इसमें देख सकते हो, फीस आपकी कम हो जाएगी तो थोड़ा आसानी होगा। इसकी भी लास्ट डेट आपकी थर्टी जून के बीच में है। लिंक सबकी मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, सबका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में देता रहूँगा। फिर भारतीय विद्यापीठ सी एट की बात करते हैं, ठीक है, इसे भारतीय विद्यापीठ पुणे के अंदर एडमिशन मिलता है, B P P C E T नाम है इसका। और इसका फर्स्ट फेज़ की रजिस्ट्रेशन बीस जून तक है और सेकंड फेज़ की रजिस्ट्रेशन थर्टी जून तक है। एक से दो जुलाई के बीच में इसका फर्स्ट फेज़ का एग्ज़ाम है और टेन जुलाई को सेकंड फेज़ का है। अठारह जुलाई को आपका, एटीन जुलाई को आपका एग्ज़ाम का रिजल्ट आएगा। सेवनटीन हंड्रेड का एप्लीकेशन फॉर्म है। और एक चीज़ बता देता हूँ, कुछ लोग इसमें मैनेजमेंट कोटा के थ्रू भी जाने की कोशिश करते हैं, तो उसके लिए भी आपको एग्ज़ाम देना ज़रूरी होता है, क्योंकि लास्ट ईयर बच्चे देख रहे थे, इसलिए मैं आपको सब कुछ बता रहा हूँ डिटेल। एवरेज पैकेज का भी फाइव लाख के आसपास का ही रहेगा, ठीक है। अब दो तीन कॉलेज है फाइव लाख का एवरेज पैकेज है, क्योंकि स्टार्टिंग में काफ़ी अच्छे अच्छे मिल गए थे आपको। दो तीन कॉलेज में इनका फाइव टू फाइव पॉइंट फाइव रहता है सी एस सी वगैरह का, तो आप इसमें आराम से कंसीडर कर सकते हो। एक हमारा Siddaganga S I T triple exam होता है, पंद्रह जून तक रजिस्ट्रेशन होगा, एग्जाम तीन जुलाई को होगा, रिजल्ट बारह जुलाई को आएगा। फॉर्म की फ़ी है नाइनटीन हंड्रेड फिफ्टी की है, तो एस I T Pune एक अच्छा कॉलेज है, तो आप उसको देख सकते हो, ठीक है। एक नेस्ट का फॉर्म देख लेना, ठीक है, नेस्ट का फॉर्म निकलने वाला होगा, इसकी रजिस्ट्रेशन डेट मुझे एक्चुअली याद नहीं है, मैं देख लेना। एग्जाम तो उसका अठारह जून को होने वाला था, तो शायद एक्सटेंड हुआ हो तो मई थर्टी, मतलब पहले एटीन मई तक था, अब एक्सटेंड में भी हुआ हो थर्टी मई की डेट में देखना, कंफर्म करना भूल गया, मुझे अचानक से याद आया। तो इसको निसार कॉलेज मिलता है काफ़ी अच्छा, और आपको स्कॉलरशिप वगैरह भी मिलती है, तो उसको आप कंसीडर कर सकते हो, ठीक है। बाकी एक हमारा एग्ज़ाम है, इसको ध्यान से सुन लो, बहुत कम बच्चे भरते हैं इस एग्ज़ाम के बारे में, क्योंकि इसकी डेट पता नहीं चलती कब आई कब चली गई। इसका नाम है Aligarh Muslim university, A M U triple E exam है इसका, तो इसको फिल कर सकते हो। ट्वेंटी एट मई तक इसकी रजिस्ट्रेशन होगी, बी का अलग बी टेक का अलग, कोई सा भी एग्ज़ाम दे देना, किसी में भी हो जाए ले लेना। अठारह जुलाई को इसका बी का लास्ट एग्ज़ाम होगा, बी टेक का थर्टी वन जुलाई को होगा। बी की फॉर्म की एप्लीकेशन फ़ी सिक्स हंड्रेड है और बाकी बी टेक की एट हंड्रेड है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, इसकी फ़ीस भी कम है और आपको Placement भी अच्छी खासी मिल जाती है, फाइव टू सिक्स लाख के आसपास का एवरेज पैकेज, तो ठीक है यार अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के हिसाब से। तो ये सब हमारे टोटल कॉलेजेस थे और एग्जाम्स थे, तो इनके अंदर आप अप्लाई करके आराम से एडमिशन ले सकते हो। बाकी और कुछ वीडियो चाहिए होगी तो कमेंट करके बता देना, वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना, और काफ़ी जल्दी आपके पास काफ़ी सारी वीडियो आने वाली है, तो उसके लिए तैयार रहना। तो थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।